साथियों, हम जब पंदरपूर जैसे अपने तिर्थों का विकास करते हैं, तो उससे केबल सांस्कृतिक प्रगती जी नहीं होती, पूरे छेत्र के विकास को बल मिलता है। जो सडके यहां चवडी हो रही हैं, जो नए हाइवे सिकृत हो रहे हैं, उसमें यहां धार्मिक परियाटन बढ़ेगा, नए रोजगार आएंगे और सेवा अभ्यानों को भी गति मिलेगी। हम सभी के स्रधे, अटाइविहरी वाजपई मानते भी थे, कि जहां हाइवे पहुँच जाते हैं, सडके पहुँच जाती हैं, वहां विकास की नई धारा बहने लगती है। इसी सोच के साथ उन्होंने स्वानिम चत्रभूच की शुरुवात कराई, देश के गाउं को सडकों से जोडने का अभियान भी शुरू किया, आज उनी आदर्शों पर देश में आधूनिक इंफ्रास्टेक्टर पर तेजगती से काम हो रहा है। देश में हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर को बढ़ावा देने के लिए वेलनेस सेंटर खोले जा रहे हैं, नए मेडिकल कॉलेज खोले जा रहे हैं, डिजिटल व्यवस्ताओं को बढ़ाया जा रहा है। देश में आज नए हाइवेज, वाटर वेज, नए रेल लाइने, मेट्रो लाइने, आधूनिक रेल वेस्टेशन, नए एरपोर्ट, नए एर रूट्स का एक बढ़ा विस्त्रूत नेटवर्क बन रहा है। देश के हर गाउं तक, आप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचाने के लिए भी तेजी से काम हो रहा है। हर गरीब को पक्का मकान, हर गर में सवचालाए, हर परिवार को बिजली कनेक्शन, हर गर को नल से जल और हमारी माताव भेनों को गैस कनेक्शन। ये सपने आज सच हो रहे हैं, समाज के गरीब, बन्चीत, दलीत, पिछडे, मद्दमबर को इनका सबसे जादा लाब मिल रहा है। झास